11 मई को सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया संविधान पीठ ने कि दिल्ली के अंदर सर्विस किसके पास रहेगी, यानी कि जो अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग है वो किसके पास रहेगी। लेकिन 19 मई को केंद्र सरकार ने इस आदेश को पलटते हुए एक अध्यादेश लेकर के आई है जिसमें सब कुछ बदल गया। क्या है इसके मायने, समझाने के लिए सर्विसेज मिनिस्टर जो है Saurabh Bharadwaj, वही मेरे साथ है। सौरभ जी, इस कदम को आप कैसे लेते हैं?
देखिए, ये एक तरीके की बेईमानी है, एक तरीके का छल कपट है। सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल जज की बेंच है, पाँच जजेस थे, देश की सबसे बड़ी अदालत है, खुद चीफ जस्टिस उसके हिस्सा थे और उन्होंने 2015 से जो मसला चल रहा है उसको 2023 में आके, यानी कि करीब आठ साल की लंबी कानूनी लड़ाई के बाद उसको एक सोल्यूशन दिया।
हम्म।
और उन्होंने कहा कि संविधान की विवेचना जो है वो सुप्रीम कोर्ट करता है, क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो है कोर्ट होता है।
हम्म।
और साफ तौर पे कहा कि कोई भी सरकार सरकार तभी चला सकती है जब आप उसके अंदर अफसरों का चयन जो है, कौन अफसर किस डिपार्टमेंट में काम करेगा, जो अच्छा नहीं है उसको आप हटा सकें, जो अच्छा है उसको नई जगह ला सकें।
हम्म।
ये तो बहुत साधारण सी बात है।
हम्म, हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये तो संभव ही नहीं है कि आप ये कहें कि अफसर तो जो है केंद्र सरकार और lg चुनेंगे और सरकार चलाने की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री की होगी, लोग वोट मुख्यमंत्री को देंगे, काम का आकलन मुख्यमंत्री का किया जाएगा और जिन अफसरों से काम कराना है वो केंद्र और lg मुख्यमंत्री के ऊपर थोपेंगे।
हम्म।
कैसे हो सकता है? अब आप ऐसे अफसर लगा दें जो बुजुर्गों की पेंशन बंद कर दें, जैसे बंद कर दी थी दिवाली के दौरान तीन चार महीने बुजुर्गों को पेंशन नहीं दी गई, जबरदस्ती कुछ अफसरों ने गड़बड़ी करके ये किया। क्या मुख्यमंत्री उस अफसर को हटा भी नहीं सकते? आज की तारीख में नहीं हटा सकते।
हम्म।
ऐसे अधिकारियों को हेल्थ डिपार्टमेंट और फाइनेंस डिपार्टमेंट में रखा गया जिन्होंने पूरी दिल्ली के जो गरीबों के विषय में काम होते हैं, जैसे अस्पतालों के अंदर मुफ्त दवा हो, मोहल्ला क्लिनिक में डॉक्टरों का रेन्यूमरेशन हो, मुफ्त जो टेस्ट होते हैं उसका पैसा वो सारा रोक दिया। और कुछ महीने ऐसा हुआ कि मोहल्ला क्लिनिकों के अंदर तनख्वाहें नहीं मिली, दवाइयाँ कम हो गई, टेस्ट बंद हो गए।
हम्म।
तो क्या मुख्यमंत्री या चुनी हुई सरकार ऐसे अफसर को बदल भी नहीं सकती? तो ये बहुत मूल मूल चीजें थी जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत स्पष्ट तौर पे कहा कि ये अधिकार तो चुनी हुई सरकार के ही होंगे। और मुझे लगता है कि सब जगह से इसका स्वागत हुआ। अब केंद्र सरकार ने सोचा कि भाई ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई, तो केंद्र सरकार ने इंतजार किया कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस छुट्टी पे कब जाएंगे, वेकेशन कब है, और शुक्रवार को आखिरी दिन था सुप्रीम कोर्ट का।
और शुक्रवार को ही
देखिए छल छल आप सोचिए ना कि अगर आप सही नीयत से कुछ काम कर रहे हैं तो वो दिखता है, आपने तो छल कपट किया।
हम्म। हम्म।
और lg जो है इसलिए दो दिन तक फाइल पे बैठे रहे क्योंकि वो इंतजार कर रहे थे कि एक ordinance आने वाला है।
लेकिन कल तो एक आपकी फाइल मंजूर की उन्होंने।
नहीं, उसकी फाइल की कोई कीमत नहीं है, उस फाइल की कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि जो अधिकार सर्विसेज सेक्रेटरी को देने थे वो सारे के सारे अधिकार छीन के केंद्र सरकार ने lg को दे दी।
हम्म। हम्म।
अब lg तय करेंगे कि कौन अफसर कहाँ पे काम करेगा, कौन कैसे काम करेगा। जो गड़बड़ होगा अक्सर जो है उसको इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट दे दिए जाएंगे।
हम्म।
जो लोग काम नहीं करते हैं उनको ऐसी अच्छी जगह लगा दिया जाएगा ताकि जो है वो सारी की सारी व्यवस्थाएं जो हैं वो ठप हो जाएं। ये तो ये तो काफ़ी दिनों से देख रहे हैं। इसके लिए तो तीन रिपोर्ट आई हैं दिल्ली विधानसभा के अंदर कि lg के द्वारा इस तरीके के अफसरों को बढ़ावा दिया गया, उन पर कोई कार्रवाई नहीं की गई।
हम्म। अच्छा, उस अथॉरिटी के हिस्सा खुद मुख्यमंत्री भी हैं, तो आपको क्यों ऐसा लग रहा है कि उनकी नहीं मानी जाएगी?
देखिए, वो अथॉरिटी अथॉरिटी कुछ नहीं है, वो एक नौटंकी है और वो संविधान पीठ का मजाक है, दिल्ली के लोगों का मजाक उड़ाया है।
हम्म। हम्म।
वो बहुत भद्दा मजाक है, मैं जिसको कहूँगा ना चीप जोक।
हम्म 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 हम्म
आप मुख्यमंत्री के साथ दो अफसरों को डाल दिया आपने, वो दो अफसर कौन है जो केंद्र लगाएगा?
हम्म हम्म
मुख्यमंत्री को, इलेक्टेड मुख्यमंत्री को आपने माइनॉरिटी में डाल दिया कमेटी में, और वो कमेटी कुछ भी करे अंतिम फैसला lg के पास है, वो उस कमेटी को माने नहीं माने, ये सब अल्टीमेट अथॉरिटी जो है lg को दे दी।
हम्म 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 हम्म
तो बेसिकली तो आप सीधा यही कह रहे थे, सीधा ही कह रहे थे कि lg ही जो है अफसरों को लगाएंगे, सीधा कर देते, उसमें क्या है।
हम्म।
तो ये इतना घुमा के जो ये करने की कोशिश की है, ये एक संकीर्ण मानसिकता दिखाता है कि आपका बहुत छोटा दिमाग है, घटिया मानसिकता है और आप जो है डेमोक्रेसी के अंदर बिलीव नहीं करते। आपको नहीं लगता कि जो है लोगों के पास जो है ये वाली ताकतें हों।
अच्छा, ये बताइए कि दलील ये दी जा रही है कि पूर्ण राज्य नहीं है, देश की राजधानी है, तमाम बड़े जो दफ्तर है वो यहाँ पर हैं, एम्बेसीज यहाँ पर है, तो इसके पीछे दलील ये दी जा रही है।
देखिए, ये जो दलील है जिसे तर्क कहा जा सकता है, ये हूबहू वही दलीलें हैं जो भारतीय जनता पार्टी के छोटे छोटे नेता देते आए हैं और ये वही दलीलें हैं जो केंद्र सरकार के वकील 2015 से 2018 तक सुप्रीम कोर्ट में दे रहे थे और कोर्ट ने कहा कुछ नहीं, इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास पावर है, उनको पावर दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
2018 में भी सुप्रीम कोर्ट ने दी।
हम्म
फिर यही दलीलें टेलीविजन पे आके भारतीय जनता पार्टी देती है और उनके बड़े बड़े वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट के आगे दी और 2023 में फिर से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कुतर्क नहीं है, कुतर्क हैं।
हम्म।
इन कुतर्कों से आप जो है टीवी के अंदर तो बहस कर सकते हैं, मोहल्लों के अंदर तो आप एक झूठा नकली फेक नैरेटिव क्रिएट कर सकते हैं, मगर ये दलीलें तर्क संगत नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
ये जो तर्क हैं ये कानूनी नज़र में, संविधान की नज़र में कुतर्क हैं, कुतर्क से ज़्यादा कुछ नहीं है।
हम्म।
ऐसी बहुत सारे जो हैं देश हैं जहाँ पे वहाँ की राजधानियों के अंदर इलेक्टेड गवर्नमेंट होती है। और मैं आपको और कहीं नहीं, लंदन का एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
हम्म।
लंदन के अंदर एक इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट है जिसके मेयर के पास सारी ताकतें हैं और उनके पास अपनी पुलिस भी है।
हम्म।
ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल, मगर ये कुतर्क हैं। देखिए, असली मामला है कि नीयत खराब है।
हम्म।
जब भगवान कृष्ण जो है गए पांडवों की बात को लेके कौरवों के पास, तो उन्होंने भी यही कहा कि आप लड़ाई झगड़ा मत करो, प्यार से आपस में बैठ के जो है इन चीज़ों को निपटाओ, जो सुप्रीम कोर्ट ने किया।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है जो भगवान कृष्ण का काम है ना, ये चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने किया।
हम्म। आपने उनको नायक भी बताया था।
मैंने उनको नायक बताया और आज मैं उनको भगवान कृष्ण भी बता रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने यही किया।
हम्म।
उन्होंने पूरे प्रजातंत्र का दूत बनके, इस संविधान का दूत बनके केंद्र सरकार को ये कहा, दो न्याय अगर तो आधा दो और उसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम, रखो सारी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असीना उठाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर क्या हुआ आगे? पर दुर्योधन वो भी दे ना सका, आशीष समाज की ले ना सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला।
हम्म।
हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। तो ये सारी की सारी बातें रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखी है।
यहाँ दुर्योधन कौन है?
यहाँ जो कौरव हैं वो भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार है, और जो संविधान के दूत हैं, जो भगवान कृष्ण थे, वो आज की डेट में, आज की तारीख में सुप्रीम कोर्ट है और उसके चीफ जस्टिस है।
हम्म। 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 आ, इस विभाग के मंत्री यहाँ पे है, तो दिल्ली सरकार फिर से सुप्रीम कोर्ट या उन भगवान के पास जाने वाली है?
देखिए, इस देश के अंदर तो सुप्रीम कोर्ट में ही भगवान बसते हैं, और इसके अलावा मुझे लगता है किसी भी चुनी हुई सरकार के पास कोई और रास्ता नहीं है।
हम्म। हम्म।
मगर ये ये लीगल मामले हैं, ये तय जो है बेसिकली लीगल टीम्स करती हैं।
हम्म।
मेरी समझ में जो है आपके पास जो है, अब देखिए ना, होता तो काम तो एक केंद्र का है और राज्य सरकार के बीच में है, मगर केंद्र सरकार अगर संविधान को आग लगाने पे लग जाए, केंद्र सरकार ये मान ले कि नहीं संविधान वंविधान कुछ नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन वॉन्स्टिट्यूशन कुछ नहीं, सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं, देखिए कितनी बड़ी बेइज्जती है।
हम्म। हम्म।
आप, आप इस चीज़ को समझिए, ये भारत के इतिहास में बहुत कम हुआ है कि एक सुप्रीम कोर्ट के वेल थॉट कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के जजमेंट को एक हफ्ते में पलटने के लिए केंद्र सरकार ordinance ले आई।
हम्म। हम्म।
ये बहुत शर्म की बात है।
कोर्ट जा रहे हैं फिर?
मेरी, मेरे को जानकारी नहीं है, मगर मुझे लगता है कि ये, ये एक विकल्प होता है किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल लड़ाई के लिए, ये एक विकल्प होता है।
हम्म। हम्म। ये सवाल मैंने इसलिए पूछा कि जो आदेश आया था उसमें एक ये भी था कि केंद्र कभी भी कानून बना सकता है दिल्ली को लेकर के।
ये आदेश में नहीं है, ये तो कानून तो कोई भी सरकार कानून बना सकती है, मगर सवाल ये है क्या हम कोई तुगलकी कानून बना सकते हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या मतलब कि ये कानून बनाया जा सकता है कि जी कोई भी आदमी जो है चुप रहेगा देश में, बोलेगा नहीं?
हम्म।
क्या ये कानून बना सकते हैं कि सरकार से सवाल करना बंद है?
हम्म।
क्यों नहीं बना सकते कानून? क्या हम ये कानून बना सकते हैं कि भाई जिसका मन करेगा भारतीय जनता पार्टी को वोट, वो तो वोट देगा, भारतीय जनता पार्टी बाकियों की वोटिंग राइट ले लेगी?
हम्म।
नहीं। क्या ये कानून बन सकता है कि काले लोगों को नौकरी नहीं देंगे, गोरों लोगों को नौकरी देंगे? नहीं बन सकते कानून। क्यों नहीं बन सकते?
हम्म।
क्योंकि जो संविधान है इसका एक बेसिक स्ट्रक्चर है जो बाबा साहब अंबेडकर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने तय कर दिया।
हम्म।
अब आपको कितनी भी बड़ी मेजोरिटी हो, आपकी पार्लियामेंट के अंदर सारे लोग आपके हों भारतीय जनता पार्टी के, तो भी जो संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है उसके खाके के अंदर ही आपका कानून बन सकता है, उसके बाहर नहीं जा सकता।
हम्म।
<coughs> ये जो कानून है ये इस बेसिक स्ट्रक्चर के बाहर निकल गया है। ये कानून अफसरों को और एक थोपे हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर को वो शक्तियां दे रहा है जो एक चुनी हुई सरकार के भी बियॉन्ड हैं। तो ये तर्क संगत नहीं है, ये संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर नहीं आता है, इसलिए जो है सुप्रीम कोर्ट इसको स्ट्राइक डाउन कर सकता है।